Assalam walekum। आज मैं आप लोग के साथ शेयर करूंगी palak paneer बनाने की रेसिपी। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आएगी। palak paneer बनाना बहुत ही इजी है। सबसे पहले आपको 700 ग्राम palak लेना है। आपको इसके palak को इस तरह से अलग कर लेना है। आप चाहे तो इसकी डंठल को भी ले सकते हैं और आप ना चाहे तो आप उसे डिस्कार्ड भी कर सकते हैं। अब हम इस palak को ब्लांच करेंगे। इसके लिए मैंने एक बर्तन में पानी को अच्छे से उबाल लिया है। आपको पहले पानी को अच्छे से उबाल लेना है, उसके बाद आप इसमें सारे palak को डाल दें। palak डालने के बाद आपको इसे बस एक से दो मिनट तक इसमें रखना है, ज़्यादा देर तक इसे नहीं रखना है। उसके बाद हम इस palak को निकाल लेंगे। ये देखिए, यहाँ पे मैंने दो मिनट तक इस palak को इस उबलते हुए पानी में रखा था। अब मैं इसे निकाल लूँगी। इसे आपको निकाल के डायरेक्टली ठंडे पानी में डालना है। यहाँ पे मैंने आइस वाटर लिया है। आप आइस वाटर ले लें और इसमें इन palak को निकाल के डायरेक्टली डाल दें। इससे जो palak का कलर है वो चेंज नहीं होगा और ये बहुत ही ग्रीन रहेंगे। इसे आपको इस तरह से 10 मिनट के लिए रखना है। उसके बाद आपको इसका पूरा पानी निकाल के मिक्सी के जार में ऐड कर देना है। मिक्सी के जार में ऐड करने के बाद आप इसे थोड़ा-थोड़ा करके अच्छे से पीस लें। पीसने समय आप ज़रा सा भी पानी का इस्तेमाल ना करें और जब आप इसे पीसें तो आप मेक श्योर करें कि palak को आपने अच्छे से इसका पानी निकाल लिया है। ये देखिए, यहाँ पे मैंने palak की प्योरी बना ली है और यहाँ पे मैंने 100 ग्राम paneer लिया है। paneer को मैंने ट्रायंगल शेप में कट किया है, आप किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। अब हम एक कढ़ाई लेंगे और इसमें 3 टेबलस्पून ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो आप paneer को एक एक करके डाल लें और इसे हमें इसे शैलो फ्राई करना है। आपको इसमें गोल्डन ब्राउन कलर नहीं चाहिए, बस हल्का सा आपको इसे फ्राई करना है ताकि जब हम paneer को palak में डालें तो वो टूटे ना। जब ये एक साइड से थोड़ा सा फ्राई हो जाए तब आप इसे पलट लें और इसे दूसरे साइड से भी फ्राई कर लें। इस प्रोसेस को रिपीट करके आप सारे paneer को फ्राई कर लें। यहाँ पे मैंने सारे paneer को फ्राई कर लिया है। ये देखिए, ये ज़्यादा गोल्डन ब्राउन नहीं है। अब हम उसी ऑयल में आधा चम्मच ज़ीरा ऐड करेंगे। ज़ीरा जब अच्छे से क्रैकल होने लगेगा तब हम इसमें ऐड कर देंगे दो छोटी इलायची, दो लौंग और एक दालचीनी का टुकड़ा। इन सब चीज़ों को ऐड करने के बाद आप इसे एक मिनट तक थोड़ा भून लें। जब ये थोड़ा भून जाए तब हम इसमें ऐड कर देंगे प्याज। यहाँ पे मैंने एक चौथाई कप बारीक कटा हुआ प्याज लिया है। प्याज को आपको अच्छे से भूनना है, ज़्यादा आपको प्याज को नहीं भूनना है, हमें बस लाइट पिंकिश कलर चाहिए। आप इसे हाई फ्लेम पे भून लें दो से तीन मिनट के लिए।
दो से तीन मिनट तक इसे भूनने के बाद जब आप देखिए कि इसमें लाइट पिंकिश कलर आ चुका है, तब हम इसमें ऐड कर देंगे वन टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन के पेस्ट को ऐड करने के बाद आप इसे अच्छी तरह से भून लें ताकि जो अदरक लहसुन का कच्चापन है वो निकल आए। इसे भी आपको दो से तीन मिनट तक अच्छे से भून लेना है मीडियम फ्लेम पे। दो से तीन मिनट तक भूनने के बाद अब हम इसमें palak का प्योरे ऐड करेंगे, जो हमने palak का प्योरे तैयार किया था। ये देखिए, आप palak का प्योरे ऐड कर दें और अब हम इसे मिक्स करेंगे। अच्छी तरीके से आप इसे मिक्स कर दें और इसे इसी तरह से मीडियम फ्लेम पे दो से तीन मिनट तक भून लें। दो से तीन मिनट तक भूनने के बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। मसालों में मैं सबसे पहले इसमें नमक ऐड करूँगी। आप अपनी टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक ऐड कर लें। यहाँ पे मैंने आधा चम्मच नमक ऐड किया है। अब मैं इसमें ऐड करूँगी आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर। इन मसालों को ऐड करने के बाद आप इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लें। अच्छे से जब ये मिक्स हो जाए तब आप इसे कुक करेंगे। आपको इसे 10 मिनट के लिए स्लो फ्लेम पे ढक के कुक कर लेना है। इस तरह से हमारे palak अच्छे से कुक हो जाएंगे। आप इसे 10 मिनट तक लिड लगा के कुक करें। 10 मिनट हो चुका है, हम palak को चेक करेंगे। palak देखिए बिल्कुल अच्छी तरीके से कुक हो चुका है। अब हम इस स्टेज पे इसमें क्रीम या मलाई, मैं यहाँ पे मलाई ऐड कर रही हूँ। आप मलाई जो हम दूध के ऊपर छाली बनती है उसे निकाल लें और उसे अच्छे से फेंट लें। मैं यहाँ पे तीन चम्मच मलाई ऐड कर रही हूँ। अगर आपको अमूल का फ्रेश क्रीम मिले तो आप उसे भी तीन चम्मच इसमें ऐड कर दें। अब इसे आप अच्छे से मिक्स कर लें और गैस का फ्लेम स्लो पे ही रखें। एक से दो मिनट तक इसे कुक करने के बाद अब हम इसमें paneer ऐड कर देंगे। एक एक करके आप सारे paneer को ऐड कर लें और इसे मिक्स कर लें। paneer ऐड करने के बाद एक से दो मिनट तक कुक करें। उसके बाद अब हम इसका छौंका तैयार करेंगे। छौंका बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बर्तन में दो चम्मच बटर ऐड किया है। बटर जब अच्छे से मेल्ट हो जाए तब हम इसमें ऐड कर देंगे garam masala पाउडर। यहाँ पे मैंने एक चौथाई चम्मच garam masala पाउडर लिया है। इन दोनों चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब हम इस छौंके को अपने palak paneer के ऊपर डालेंगे।
इस तरह से आप palak paneer के ऊपर अपना छौंका डाल लें और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर लें। अगर आपको लगे कि आपका palak paneer बहुत पतला है तो आप इसे हल्का फ्लेम हाई कर लें और इसे इसका पानी सुखा भी सकते हैं, वरना ये इसी तरह से भी बहुत टेस्टी लगते हैं। छौंका ऐड करने के बाद अब हम इसमें ऐड कर देंगे kasturi merhi। यहाँ पे मैं आधा चम्मच kasturi merhi ऐड करूँगी। Kasturi merhi से इसमें बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाता है। Kasturi merhi ऐड करने के बाद अच्छे से मिक्स करें और पाँच मिनट तक आपको इसे स्लो फ्लेम पे कुक करना है। उसके बाद आप इसे सर्व कर सकते हैं। इस तरह से आप इस palak paneer रेसिपी को ट्राई करें। आई होप आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। आप इसे क्रीम के साथ गार्निश कर सकते हैं। आप मेरी इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करिएगा, ये बहुत ही टेस्टी बनती है। Palak paneer के साथ आप नान या कुलचा बना सकते हैं, वो बहुत ही टेस्टी लगती है इसके साथ। मैं आपको कुलचे की रेसिपी लास्ट में टैग कर दूंगी, आप चाहे तो कुलचे की रेसिपी वहां से देख सकते हैं। आई होप आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो। अच्छी लगी है मेरी रेसिपी तो आप मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। Thanks for watching. खुदा हाफिज़।